मौंसुन सत्र में आप सबका स्वागत है, सावन का पवित्र मास चल रहा है और इस बार तो डबल सावन है और इसलिए सावन की अवधी भी जड़ा ज़ादा है और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए पवित्र कारियों के लिए बहुत उत्तम माना जाता है और आज जब लोक्तंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं तो इस लोक्तंत्र का मंदीर ऐसे अनेक पवित्र कारियों करने के लिए इस से बड़ा उत्तम अवसर नहीं हो सकता है मुझे विश्वास है कि सभी मानिय सावसद मिल करके इस सत्र का जनहित्म सरबाधीक उप्योग करेंगे संसद की जो जिम्मेवारी हैं और संसद में हर संसद की जो जिम्मेवारी हैं ऐसे अनेक कानूनों का बनाना उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुत ही आवश्चक है और चर्चा जितनी ज्यादा होती है चर्चा जितनी ज्यादा पैनी होती है उतना जनहित्में दूर गामी पनणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं सदन में जो मानिय सांसद आते हैं वो धर्ती से जुड़े हुए होते हैं जनता के दुख दर्त को समझने वाले होते हैं और इसलिए जब चर्चा होती है तो उनकी तरब से जो विचार आते हैं वो जड़ों से जुड़े हुए विचार आते हैं और इसलिए चर्चा तो समर्द होती है निर्णे भी ससक्त होते हैं परणामकारी होते हैं और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को सभी मानिय सांसदों को इस सत्र का भरपूर उप्योग करके जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं यह सत्र अनेक रूप से महत्वका भी है क्योंकि इस सत्र में जो बिल आये जा रहे हैं वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए हैं हमारी युवापीडी जो पूरी तरह डिजिटल वर्ल्ड के साथ एक प्रकारते नेत्रुत पर कर रही है उस समय देटा प्रोटेक्शन बिल देश के हर नागरी को एक नाया विश्वास देने वाला बिल है और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बगाने वाला बिल है उसी प्रकारते नेशनल रिसर्ट फाउंडेशन ये भी लेनारेफ नई शिक्षानिती के संद्रब में एक बहुत बड़ा एहम कदम है और इसका उप्योग अनुसंदान को बद लेना इनुवेशन को भल देना रिचर्ट को भल देना और हमारी हुआ पीड़ी जो विश्व के अंदर नए उप्क्रमों के द्वारा विश्व का नेत्रुत्व करना का सामर्त रखती हैं उनके लिए बड़ा आउसर दे करके आ रही हैं जनविश्वास बिल सामान्य मानवी के परति भरोसा करना अने कानूनों को डिक्रिमिलेज करना इस मुहिम को आगे बढ़ाने वाला इबील उसी प्रकार से जो पुराने कानून है उनको खतम करने के लिए भी एक बील में प्रावधान किया जा रहा है हमारे यहां सदियों से एक परंपरा रही है कि जब विबाद हो तो सम्वाद से सुल जाया जाए मिडियेशन की परंपर हमारे देश की बहुत सदियों पुरानी है उसको अब कानूनी आधार देते हुए मिडियेशन बिल लाने की दिशा में इस सत्र का बहुत बड़ा उप्योग है जो अनेक विबादों से सामान्य से सामान्य मानवी से लेकर के असामान्य संजोगों को भी मिल बैठकर के सुल जाने का एक मजबूत दीव बड़ाएगा इसी प्रकार से डेंटल मिशन को लेकर के एक बिल जो हमारे डेंटल कॉलेजिस के लेकर मेडिकल के चात्रों के लिए एक नई व्यवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्ण बील इस बार इस सत्र में संसज में आ रहे हैं तब ये जनहित के हैं ये युवाहित के हैं ये भारत के उजवल भविश्य के लिए हैं मुझे भिश्वास है कि सदन में गंभीरता पूर्वगिन बीलो पर चर्चा करके हम बहुत तेजी से राष्ट हिट के महत्वपूर्ण कदमों को आगे बढ़ाएंगे साथियों आज जब मैं आपके बीच आया हूँ इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूँ तब मेरा रदय पीड़ा से भरा हुआ है क्रोध से भरा हुआ है मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्बे समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगा पे है लेकिन बेज़्जती पुरे देश की हो रही है एक सो चालिस करोड देशवाचियों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख मंत्रियों से आगरे करता हूँ कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बेहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्तिस गट की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोड़े में किसी भी की राज्य सरकार में राज नीतिक वाद विवाद से उपर उठ करके कानून व्यवस्ता का महत्मा नारी का सम्मान और मैं देश वाज्यों को विश्वाद गिलाना चाहता हूँ किसी भी गुनेकार को बक्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपुर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप नहीं किया जा सकता है बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों